गुड मॉर्निंग बच्चों, पिछली क्लास में हम लोगोंने एक्सरसाइज की थी 10.1, आज हम लोग एक्सरसाइज 10.2 करेंगे, पेड नमबर 150 ओपेन करेंगे, 150, ठीक है, इसमें हमें कनवर्जन करना है, ठीक है, तो कॉपी ओपेन कर लीजे, और मैं करता हूँ कोशन आप लोग भी सासाथ करिएगा, देखो, यहां देखो, कह रहा है कि एक्स्प्रेस इच आप दा फॉलोइंग इंटू सेंटी मीटर और मिली मीटर, मैं बन कॉश्चन करके दिखाता हूँ आपको, ठीक है, देखो, कॉश्चन नमबर 1 का A, कह रहा है कि 85 मिली मीटर को हमें लिख सकते हैं, 80 मिली मीटर प्लस 5 मिली मीटर, लिख सकते हैं, तो 80 divided by 10, अब यह सेंटी मीटर में चेंज हो गया, डिवाइट करते ही, प्लस 5 मिली मीटर, तो यह हो जाएगा, 8 सेंटी मीटर प्लस 5 मिली मीटर, ठीक, एक कॉश्चन और देखो, कॉश्चन नमबर 2 देखो 105 mm तो इसको हम ऐसे लिख सकते है 100 mm प्लस 5 mm तो 100 को हम लोग 10 से डिवाइट करेंगे तो कितने में बदल जाएगा यह cm में बदल जाएगा 10 से डिवाइट कर दीजे यह cm में बदला 5 mm 10 cm 5 mm प्लस 5 mm हो गया यह यह हमारा आंसर हो गया अब question number यह मैंने आपको A और B करके बताया आपको यह COD करना है यह copy पर बटा यह सारे काम copy पर करने हैं आपको ठीक है यह COD आप अपने से करेंगे चलो question number 2 करते हैं हम लोग question number 2 में कह रहा है each of the following meter and centimeter में change करना है ना question number 2 का A देखो 685 cm तो हम लोग इस पर लिख सकते हैं 600 cm प्लस 85 cm इसमें हमें 100 से डिवाइड करना है ठीक है चलो एक question और मैं करके दिखाता हूँ तुमें question number F देखो 509 cm तो 509 cm को हम लोग लेज़े सकते हैं 409 सारी 5 मैं बोल रहा हूँ 409 400 cm प्लस 9 cm तो 400 को हम लोग किस से डिवाइड करेंगे 100 से तो यह किस में बदल जाएगा मीटर में 9 cm 4 मीटर 9 cm हो गया यह तेक अब question number 3 देखो यहां देखो मैं question number 3 भी इसी में करता हूँ 3 का यह बाकी का देखो बेटा यह सारा आपको करना है question number 2 का यह सारा question आपको करना है यह copy page आपको करना है question number 3 देखो इसमें कह रहा है express each of the following into kilometer kilometer में हमें बदलना है तो यह बहुत easy है kilometer में बदलने के लिए हम लोग thousand से divide करेंगे तो यह है 8,000 meter तो इसको लिखेंगे 8,000 divided by thousand यह kilometer हो गया है ना इसका मतलब क्या हो गया 8 kilometer अब यह यह हुआ देखो इसका मैं तुमको C करके दिखाता हूँ कह रहा है 79,000 meter तो 79,000 divided by 1000 यह हो गया kilometer में बदल गया it means 79 kilometer हो गया हम अब देखो यह question number 3 का यह यह बागी का सारा आपको करना है question number 4 मैं करके बताता हूँ कह रहा है कि 9,490 millimeter into meter और millimeter में बदलना है तो हम जानते हैं 1 meter is equal to 1000 millimeter तो 9,490 millimeter इसको लिखेंगे 9,000 millimeter plus 490 millimeter तो 9,000 को हम लोग डिवाइट करेंगे 1,000 से यह meter में बदला plus 490 millimeter हो गया यानि कि 9 meter 490 millimeter तिक यह question भी आपको copy पे करना है अब जो book में करना है वो मैं आपको बता रहा हूँ यह fill in the blank साब को book में करना है करें यह कंचंचंगा की height जो है वो meter में इसको kilometer और उसमें बदलना है 8,586 kilometer है तो इसको हम लेज़े सकते हैं 8 kilometer 586 meter नंदा देवी 7 kilometer 816 meter कमेट 7 kilometer 756 meter यह वाला जो है मुकुट परबत 7 kilometer 242 meter दिशी पहार 6 kilometer 992 meter हो गया यह बेटा exercise हमारी finish हो गई next class में हम लो next exercise के साथ मिलेंगे बेटा तब तक के लिए बाई